दोस्तों जब भी हमें एक लड़की भीगी भागी सी मेरे महभूब कयामत होगी और मेरे सामने वाली खिड़की में जैसे गाने सुनते हैं तब हमारे दिमाग में सिर्फ एक ही इंसान का नाम आता है और वो हैं बॉलिवड के मशूर कलाकार किशोर कुमार जिन्होंने डारेक हमेशा तनहाई में गुजरी हालकि इन्होंने चार शादियां भी की लेकिन वो भी किशोर कुमार के अकेले पन को दूर नहीं कर सकी और आज भी किशोर कुमार की जिन्दगी एक रहस्य बनी हुई है तो चलिए जानते हैं किशोर कुमार की उन चार पत्नियों के बारे में नमबर एक पर हैं रूमा गुहा दोस्तों किशोर कुमार की पहली शादी साल 1950 में रूमा गुहा से हुई थी लेकिन आपसी अन्बन के कारण इन दोनों ने साल 2058 में तलाक ले लिया और ये दोनों शादी के 8 साल बाद ही एक दूसरे से अलग हो गए थे नमबर दो पर हैं मधुबाला दोस्तों बॉलिवर्ट की सबसे खूबसूरत अभिनेतरी माने जानी वाली मधुबाला को आप सभी लोगों ने बॉलिवर्ट फिल्म मुगले आजम में देखा होगा जिसमें उन्होंने अनार कली का किरदार निभाया था हम आपको बता दें कि फिल्म मेहलों के दोरान किशोर कुमार को मधुबाला से प्यार हो गया था और उन्होंने साल 1906 में एक दूसरे से शादी कर ली थी मधुबाला से शादी करने के लिए किशोर कुमार ने इसलाम धर्म को भी अपनाया था और उन्होंने अपना नाम किशोर कुमार से बदल कर करीम अब्दुल रख लिया था लेकिन शादी के 9 साल बाद ही मधुबाला की बिमारी के कारण मृत्ति हो गई और किशोर कुमार एक बार फिर से अकेले हो गए तीसरे नंबर पर हैं योगिता बाली दोस्तों योगिता बाली को आप सभी लोगों ने फिल्म आखरी बदला खुआब और मेमसाब जैसी फिल्मों में देखा होगा तो वही मधुबाला की मौद के बाद किशोर कुमार का दिल योगिता बाली पर आ गया और बहुत जल्द इन दोनों ने शादी कर ली लेकिन ये शादी तीन साल बाद ही तूट गई और योगिता बाली ने किशोर कुमार को तलाक दे कर मिथुन चक्रवर्ती से शादी कर ली भी हुए लेकिन शादी के 7 साल बाद ही किशोर कुमार की मौत हो गई और लीना चंद्रावरकर उनकी आखरी पतनी साबित हुई आप सभी लोगों ने लीना चंद्रावरकर को मन चली और महभूब की महंदी जैसी फिल्मों में देखा होगा और फिलहाल लीना चंद्रावरकर बॉलिवुट से दूर है तो दोस्तों आप सभी को किशोर कुमार की कौन सी पतनी सबसे ज्यादा अच्छी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवुट से जुड़ी और भी खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें